नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आज हम देखने वाले हैं अड़सठवीं BPSC का प्रैक्टिस सेट। और ये जो आपका प्रैक्टिस सेट है दोस्तों, ये आपका नया प्रैक्टिस सेट है। कल या फिर परसों ये आपका प्रैक्टिस सेट मार्केट में लॉन्च किया गया है। तो आज हम देखने वाले हैं इसका वॉल्यूम वन प्रैक्टिस सेट। और इस किताब के बारे में सबसे पहले आप सब लोग को हम थोड़ा सा बता दें कि देखिए, जो आपका यहाँ पे BPSC का जो आपका यहाँ पे एक नया पैटर्न आपका यहाँ पे चेंज हुआ है। देखिए, इसमें इस किताब की अगर हम बात कर लेते हैं तो इसमें हमारा पंद्रह प्रैक्टिस सेट दिया हुआ है और प्रश्नों की जो कुल संख्या है 150 है। प्रत्येक प्रश्न के अंक जो है एक अंक यानी कुल 150 अंक के हैं। और इसमें आपका एक नया मतलब चेंज किया गया है, प्रत्येक गलत उत्तर के आपको एक बटा चार जो है निगेटिव किया गया है। यानी अगर आपका चार प्रश्न जो है गलत होता है तो आपका एक सही प्रश्न जो है काट दिया जाएगा। तो आपका ये जो आपका नया चेंज किया गया है BPSC में, तो हम इसका सेट नंबर वन देखेंगे, ठीक है। टेस्ट सीरीज हमको हम यहाँ पे देखेंगे सेट नंबर वन। और देखिए, इसका BPSC के लिए बहुत जल्द हम एक टारगेट बैच स्टार्ट करने वाले हैं। उसमें क्या है कि आपको एक मिनिमम एक बहुत ही कम फी आपको पेमेंट करना पड़ेगा। और जैसे ही आप पेमेंट कर लेते हैं तो मार्केट में जितना भी प्रैक्टिस सेट आता है आपको उसमें दिया जाएगा, चाहे एडुटेरिया हो, प्लेटफार्म हो, क्राउन हो, कोई भी आपका सेट हो। जब तक आपका एग्जाम नहीं होता है तब तक आप हमसे जुड़े रहेंगे। तो चलिए वीडियो को देखते हैं। पहला प्रश्न हम देख लेते हैं। एक एक क्वेश्चन को हम डिस्कशन के साथ देखेंगे ताकि आपका एक क्वेश्चन से और भी क्वेश्चन तैयार हो, ठीक है। चलिए, पहला प्रश्न क्या है कि हुगली को बंगाल की खाड़ी में समुद्री लूटपाट के लिए किसने अड्डा जो है बनाया था, बताइएगा। इसका आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, पुर्तगालियों ने क्या है कि लूटपाट के लिए अपना अड्डा बनाया था। ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। अब हम थोड़ा सा पुर्तगाली के बारे में समझ लेते हैं। पुर्तगाली भारत के आने वाले प्रथम यूरोपीय कंपनी थे। कौन थे? प्रथम यूरोपीय कंपनी थे। पुर्तगाली ने अपना प्रथम कारखाना जो है दोस्तों 1503 में कोचिन में स्थापित किया था। कहाँ पे? कोचिन में स्थापित किया था। पुर्तगाली ने गोवा को पंद्रह सौ पंद्रह सौ दस ईस्वी में बीजापुर के सुल्तान यूसुफ आदिल शाह से छीना था, ठीक है, छीन लिया था। और वही अगर हम पुर्तगाली के बारे में थोड़ा सा और जान लेते हैं तो पुर्तगालियों ने हुगली पर अधिकार वहां से गुजरने वाले जहाज़ों को लूटने के मकसद से किया था। तो आप इस पॉइंट को अच्छे से याद रखेंगे। आगे प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित है, यानी इनमें से आपका सही कौन सा है। देखिए, जो आपका यहाँ पर चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था, टीपू पराजित किया गया था और युद्ध के मध्य जो है वो आपका दिवंगत हो गया था, यानी वो युद्ध में, युद्ध के अंत में वो मारा गया था। तो हमारा जो सही सुमेलित है, हमारा ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी सही उत्तर हो जाएगा। आप इसको अच्छे से याद रखेंगे, ठीक है। अगर वही हम बात कर लेते हैं दोस्तों कि टीपू यानी मैसूर का जो शेर था वो कौन था? टीपू को ही कहा जाता था उस टाइम मैसूर का शेर टीपू को। टीपू का जो कथन था कि भेड़ों की तरह सौ साल जीने से, यानी भेड़ों की तरह सौ साल जीने के बजाय क्या है कि शेर की तरह एक दिन जिंदगी बेहतर होती है। ये किसका कथन था? टीपू सुल्तान का था।
आगे प्रश्न है हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म जो है सही सुमेलित है। यहाँ पे देखिए आपका अवधि दिया गया है, दूसरे तरफ आपका यहाँ पे युद्ध दिया गया है, तो आप इसको अच्छे से समझिएगा किस तरीके से क्या है। तो देखिए इसमें आपका मिलान करके बताना है, तो हम इसको समझते हैं अच्छे तरीके से कौन कैसे क्या मैच करेगा। तो यहाँ पे देखिए सही के बारे में पूछा है, तो हमारा दो और तीन सही हो जाएगा, यानी सत्रह सौ नब्बे से बानवे में आपका तृतीय आंग्ल मैसूरी युद्ध हुआ था और अठारह सौ चौबीस से छब्बीस के बीच में क्या है कि प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध हुआ था। तो हमारा उत्तर जो है दो और तीन सही उत्तर हो जाएगा। अगर हम बात कर लेते हैं कि लॉर्ड कॉर्नवालिस के कार्यकाल में तृतीय, तृतीय जो है हमारा यहाँ पे आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था, किसके काल में हुआ था? लॉर्ड कॉर्नवालिस के कार्यकाल में हुआ था। ठीक है, तो आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। अब आते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न क्या है? आगे हमारा प्रश्न है, इनमें से किसने अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी के कंट्रोल के खिलाफ जो है बगावत नहीं किया था? वेरी इंपॉर्टेंट। देखिए एक एक क्वेश्चन को आप अच्छे से देखेंगे, क्योंकि यहाँ से जो क्वेश्चन है बहुत डेफिनेटली बनने का चांस है, क्योंकि इस बार जो सेट में क्वेश्चन दिया गया है अच्छा क्वेश्चन है, इसका डिस्कशन भी अच्छा दिया गया है। तो आंसर आपका हो जाएगा हैदराबाद का निजाम, इसका सही उत्तर हो जाएगा। अब इसको समझते हैं अच्छे तरीके से। देखिए निजाम उल मुल्क द्वारा सत्रह सौ, सत्रह सौ चौबीस ईस्वी में हैदराबाद में स्वतंत्र राज्य की जो है स्थापना किया गया था। वही अगर हम बात करेंगे मीर कमरुद्दीन खान सिद्दीकी को चिंगिस खान के नाम से भी जाना जाता है, तो आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। नेक्स्ट प्रश्न हमारा है, देखिए इसमें आपका सुमिलित करके बताना है स्थान और अंग्रेजी द्वारा विलय का वर्ष यहाँ पे दिया गया है, तो इसको हम अच्छे से देख लेते हैं। देखिए अगर हम संभलपुर की बात कर लेते हैं तो हमारा अठारह सौ उनचास हो जाएगा, संभलपुर अठारह सौ उनचास। सतारा की बात करते हैं तो अठारह सौ अड़तालीस हो जाएगा, अठारह सौ अड़तालीस। अवध की बात करते हैं तो अठारह सौ छप्पन हो जाएगा। झांसी की बात करते हैं तो अठारह सौ तिरपन हो जाएगा। तो इसको आप अच्छे समझिएगा। देखिए लॉर्ड डलहौजी ने भारत में राज्य विस्तार के लिए व्यापक या फिर हड़प नीति का यहाँ पे सहारा लिया था। ठीक है, हड़प नीति के अंतर्गत जिस राजा के उत्तराधिकारी नहीं होते थे उसके राज्य को ब्रिटिश भारत राज्य में विलय करने की जो नीति है अपनाया गया था। आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। और इसके आ, मतलब क्या कि डलहौजी ने हड़प नीति के अंतर्गत जो है सर्वप्रथम अठारह सौ अड़तालीस ईस्वी में सतारा राज्य को यहाँ पे छीन लिया था। अगर आपसे ये प्रश्न पूछा जाए कि हड़प नीति को किसने शुरू किया था तो आपका यहाँ पे हो जाएगा, अच्छे से आपको याद ही होगा, लॉर्ड डलहौजी हो जाएगा। लेकिन हड़प नीति को किसने समाप्त किया था आप इसको अच्छे से याद रखेंगे, लॉर्ड कैनिंग हो जाएगा। किसने समाप्त किया था? लॉर्ड कैनिंग के द्वारा। चलिए आगे देख लेते हैं। भारत के निम्न वायसरायों में से किसके काल में इंडियन पीनल कोड और सिविल प्रोसीजर कोड जो है पारित किए गए थे?
आंसर हो जाएगा लॉर्ड कैनिन। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए लॉर्ड कैनिन के काल में 1860 ईस्वी में भारतीय दंड संहिता यानी इंडियन पीनल कोड जो है कानून बनाया गया था। सिविल प्रक्रिया संबंधित कानून पहली बार अठारह ईस्वी में जो है लागू हुआ था। चलिए आगे देख लेते हैं। आगे हमारा प्रश्न है क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है, किसने कहा था कि अठारह सौ सत्तावन की घटना का प्रारंभ धर्म के संघर्ष के रूप में हुआ था और उस घटना का जो अंत है स्वतंत्रता संग्राम के रूप में हुआ था? तो देखिए इसका जो सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सेवन का ऑप्शन नंबर हमारा ए हो जाएगा, डॉक्टर एस एन सेन हो जाएगा। याद रखेंगे डॉक्टर एस एन सेन। अब इसके बारे में थोड़ा सा समझिएगा। जैसे हमारा जो अठारह सौ सत्तावन का जो सैनिक विद्रोह हुआ था ये कब हुआ था? तो दस मई, दस मई अठारह सौ सत्तावन में हमारा यह सैनिक विद्रोह हुआ था और ये मेरठ से शुरू हुआ था। कहाँ से हुआ था? मेरठ से। और इस सैनिक विद्रोह का जो तत्कालीन कारण था वो आपका गाय और सुअर के चर्बी का एनफील्ड राइफल के जो कारतूस के ढक्कन जो था उसको मुंह से खोलना होता था उस टाइम, इसके वजह से ये सब आपका यहाँ पे हुआ था। ठीक है, तो कुछ कथन है आपको जो कि याद रखना जरूरी है आपके एग्जाम के लिए। जैसे अशोक मेहता के कथन क्या था? तो यह राष्ट्रीय विद्रोह था, जो अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ था इनका कथन था कि राष्ट्रीय विद्रोह था। और वही अगर हम बात कर लेते हैं कि आरसी मजूमदार का क्या कथन था, तो यह न तो प्रथम था और ना ही राष्ट्रीय था और ना ही स्वतंत्रता संग्राम था, ये इनका कथन था। ठीक है, और बी डी सावरकर की अगर हम बात कर लेते हैं तो बी डी सावरकर का कथन यह था कि यह विद्रोही यानी यह विद्रोह जो है राष्ट्रीय स्वतंत्रता का, राष्ट्रीय स्वतंत्रता के लिए सुनियोजित युद्ध था, ये इनका कथन था। तो आप इसको अच्छे से याद रखेंगे, कथन आपका बहुत एग्जाम में पूछा, पूछता है। निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? विद्रोह दिया गया है और आपका यहाँ पे वर्ष दिया गया है। देखिए अब इसके बारे में थोड़ा समझिएगा, इसका जो सही आंसर हो जाएगा कौन सा यहाँ पे गलत है, तो जो आपका यहाँ पे कूका विद्रोह जो है अठारह सौ बत्तीस चौंतीस, यही आपका यहाँ पे गलत हो जाएगा। देखिए कूका जो है आपका नामधारी संप्रदाय के लोग कहलाते थे उस टाइम, और 1840 के आसपास में इस पंथ का जो प्रारंभ है सियान साहब अर्थात भगत जवाहर मल ने किया था। तो आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। चलिए आगे प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों को ध्यानपूर्वक पढ़िए और उत्तर जो है निम्न कूटों के आधार पर दीजिए। तो क्या है उत्तर, इसको हम देख लेते हैं अच्छे तरीके से। देखिए नाइन की अगर हम बात कर लेते हैं तो हमारा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा एक दो तीन, यानी ब्रह्म समाज जो है अकेश्वरवाद का समर्थन करता था। आर्य समाज ने शिक्षा के विकास में योगदान दिया था। रामकृष्ण मिशन की जो स्थापना है स्वामी विवेकानंद ने किया था। तो तीनों पॉइंट जो है हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा। अब थोड़ा सा इसके बारे में हम समझते हैं। जैसे हमारा यहाँ पे ब्रह्म समाज की जो स्थापना है 20 अगस्त को हुआ था और 1828 में राजा राम मोहन राय के द्वारा ये किया गया था। तो ये आपके लिए जरूरी है।
आगे प्रश्न है, निम्नलिखित का सही कालक्रम अनुसार जो है क्या होगा? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यानी मैकाले का जो मिनट ऑन एजुकेशन हो जाएगा। उसके बाद हमारा यहाँ पे वुड का एजुकेशन डिस्पैच हो जाएगा। फिर चौथा हमारा है इंडियन एजुकेशन हंटर कमीशन और द सार्जेंट एजुकेशन रिपोर्ट हो जाएगा। तो हमारा ऑप्शन जो है हमारा ए सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। अगर वही हम बात कर लेते हैं मैकाले का मिनट ऑन एजुकेशन जो है ये कब आपका यहाँ पे हुआ था, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों 1835 में, 1835 में, ठीक है। और अगर वही हम बात कर लेते हैं वुड का एजुकेशन डिस्पैच एक्ट जो है ये आपका अठारह सौ चौवन में हो जाएगा, क्योंकि आपको सन भी याद रखना जरूरी है आपके लिए। हंटर आयोग की अगर हम बात कर लेते हैं तो हमारा जो हंटर आयोग हो जाएगा अठारह सौ बयासी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? अठारह सौ बयासी। और वही अगर हम द सार्जेंट एजुकेशन रिपोर्ट की बात कर लेते हैं तो यह हमारा हुआ था अठारह सॉरी उन्नीस सौ चौवालीस में हुआ था, उन्नीस सौ चौवालीस में। चलिए आगे देख लेते हैं। आगे हमारा प्रश्न है, बहुत अच्छा प्रश्न दिया गया है, आप इसको समझ ले, समझते हैं, अगर पूरा प्रश्न पढ़ेंगे तो आप इसका आंसर सही बना पाएंगे। देखिए इसमें बोला गया कि 18 वर्ष की आयु में स्नातक, 20 वर्ष की आयु में प्रोफेसर तथा सुधारक के सह संपादक, 25 वर्ष की आयु में सार्वजनिक सभा और प्रांतीय सम्मेलन के मंत्री, 29 वर्ष की अवस्था में राष्ट्रीय कांग्रेस के मंत्री बने थे, 34 वर्ष की आयु में प्रांतीय विधायक बने थे, 36 वर्ष की आयु में इंपीरियल विधायक, उनतालीस वर्ष की आयु में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष एवं देशभक्त जिसे महात्मा गांधी ने अपना गुरु बना, गुरु माना था। अब यहाँ पे देखिए, अगर आपको पूरा ये भी नहीं मालूम है तो आप इतना देखेंगे जैसे महात्मा गांधी के गुरु कौन थे, तो इतना अगर आपको याद है तो आप आंसर इसका सही कर पाएंगे। तो देखिए इसका जो सही उत्तर हो जाएगा गोपाल कृष्ण गोखले, ऑप्शन हमारा यहाँ पे सी सही हो जाएगा। इसलिए क्वेश्चन को पूरा पढ़ा जाता है, ठीक है। नीचे संगठनों की एक सूची दिया गया है, सूची के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करते हुए क्रांतिकारी गतिविधियों में लिप्त संगठनों का यहाँ पे चयन करके बताना है। तो बारह का जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे बी हो जाएगा, एक और दो, अभिनव भारत हो जाएगा और आपका यहाँ पे अनुशीलन समिति हो जाएगा। अभिनव भारत की जो स्थापना हुआ था यह आपका 1904 में हुआ था, तो आप इसको अच्छे से याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे हम देख लेते हैं, आगे हमारा प्रश्न क्या है। क्वेश्चन नंबर तेरह पे आते हैं। ये आपका बोला कि सन 1916 ईस्वी में होम रूल लीग आरंभ किया गया था, जिसका नेतृत्व किसने किया था? सभी को याद होगा, होम रूल लीग जो है आपका एनी बेसेंट व तिलक हो जाएगा। ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, नोट करिएगा, ठीक है। देखिए भारत में होम रूल आंदोलन जो है आयरलैंड से प्रभावित हुआ है, ये आप अच्छे से याद रखेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फोर्टीन नंबर, गांधी जी ने अपना प्रथम सत्याग्रह जो है आरंभ किया था कहाँ से? तो कहाँ से प्रथम सत्याग्रह आरंभ किया था? अगर आपका भारत से पूछेगा तो आप चंपारण मारेंगे, लेकिन यहाँ पे पूछा है कि प्रथम सत्याग्रह, तो आपका उत्तर हो जाएगा दक्षिण अफ्रीका में। उत्तर जो है यहाँ पे बी सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। तो आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। सात जून, सात जून यानी अगर हम बात कर लेते हैं महात्मा गांधी अब्दुल्ला सेठ के मुकदमा के पैरवीकार के रूप में अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में क्या है कि दक्षिण अफ्रीका गए थे, तो यहीं से हमारा यहाँ पे शुरू हुआ था। गांधीवादी विचारधारा किनके प्रभावित यानी किनसे ये प्रभावित रहा है? तो सही आंसर आपका पंद्रह का हो जाएगा, ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे ई हो जाएगा, उपयुक्त में से कोई नहीं या फिर एक से अधिक। अब देखिए गांधी जी का कहना था कि जॉन रस्किन की किताब अनटू दिस लास्ट पढ़ने के बाद जो है मेरा विचार जो है रातों रात बदल गया था। इस पुस्तक का गांधी जी ने गुजराती भाषा में सर्वोदय के रूप में क्या है कि अनुवाद किया है, तो आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। आगे है किसान नेता मोतीलाल तेज तेजावत जो है संबंधित है किससे? मोतीलाल तेजावत किससे संबंधित है? तो ये आपके संबंधित है मेवाड़ के भील आदिवासी आंदोलन से है। ऑप्शन हमारा यहाँ पे सोलह का बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, याद रखेंगे। आगे प्रश्न है, निम्नलिखित में से एक ने प्रथम विश्व युद्ध के समय भारत की रक्षा के कानून के प्रावधानों को, जिसे 1915 में पंजाब में गदर के गदर के विरुद्ध इस्तेमाल किया गया था, शांति के समय भी जारी रखना चाहा था वो। तो देखिए इसका उत्तर हो जाएगा लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय, इसका सही आंसर हो जाएगा, आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। अगर हम बात कर लेते हैं राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम जो है कब लाया गया था, तो ये आपका 1915 में लाया गया था, वर्ष 1915 में। पूर्ण स्वराज की वचन बद्धता के साथ जो है भारत में प्रथम स्वतंत्रता दिवस जो है मनाया गया था कब? तो ये कब मनाया गया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा 26 जनवरी 1930 में, 26 जनवरी 1930 में। देखिए स्वराज अगर विधेयक की बात कर लेते हैं तो बाल गंगाधर तिलक ने लाया था। ये कब लाया था? तो अठारह सौ पंचानवे में लाया था, अठारह सौ पंचानवे में। अगर वही हम बात कर लेते हैं कि जो हमारा कलकत्ता अधिवेशन में पारित हुआ था स्वदेशी का प्रस्ताव, ये कब पारित हुआ था? ये आपका 1906 में पारित हुआ था, 1906 में। आगे प्रश्न है, महात्मा गांधी ने डांडी यात्रा किस आदर्श वाक्य के साथ जो है आरंभ किया था? वेरी इंपॉर्टेंट, वीडियो रोक के आंसर कीजिएगा आप सभी लोग। देखिए इसका आंसर हो जाएगा अंत तक लड़ो। जो हमारा यहाँ पे डांडी यात्रा हुआ था ये कौन से वाक्य के साथ जो है आरंभ हुआ था? अंत तक लड़ो। हमारा उत्तर जो है यहाँ पे डी सही हो जाएगा। देखिए गांधी जी ने वायसराय इरविन के समक्ष जो है ग्यारह सूत्री मांग रखा था। कितना रखा था? ग्यारह सूत्री मांग यहाँ पे रखा गया था। तो आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। 12 मार्च 1930 को गांधी जी ने अपने 78 अनुयायियों के साथ जो है साबरमती आश्रम से डांडी मार्च जो है प्रारंभ किया था। और वही अगर हम बात कर लेते हैं कि 6 अप्रैल 6 अप्रैल 1930 को सांकेतिक रूप से नमक कानून को तोड़कर नमक सत्याग्रह से सविनय अवज्ञा आंदोलन जो है प्रारंभ किया था। तो आप इसको अच्छे से याद रखेंगे, भूलेंगे नहीं। वर्ष उन्नीस सौ सैंतीस के चुनावों में कितने प्रांतों में कांग्रेस का मंत्रिमंडल जो है बना था? कांग्रेस का मंत्रिमंडल जो है बना था। तो इसका सही आंसर हमारा यहाँ पे ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा। देखिए अगर हम बात कर लेते हैं कि उन्नीस सौ सैंतीस के चुनावों में आठ प्रांतों में कांग्रेस का मंत्रिमंडल यहाँ पे बना था, तो आठ बना था। फिर उसके बाद जो आपका भारत शासन अधिनियम 1935 हुआ था, उसके अंतर जो है उन्नीस सौ सैंतीस में ग्यारह ब्रिटिश भारत प्रांतों में यहाँ पे चुनाव हुआ था। तो आप इसको अच्छे से याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे है, यह कथन कि हम भारत को या तो आज़ाद करवाएंगे अथवा आज़ादी के प्रयास में दिवंगत होंगे, ये किससे जुड़ा हुआ है? तो ये जो हमारा शब्द जो है दो, दो, दोस्तों किससे जुड़ा हुआ है? तो याद रखेंगे भारत छोड़ो आंदोलन से जुड़ा हुआ है। डी इसका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस, आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को बॉम्बे के ग्वालिया टैंक से महात्मा गांधी के ओजपूर्ण भाषण के दौरान जो है उपरोक्त कथन कहा गया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है कि आज़ाद हिंद फौज दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? वेरी इंपॉर्टेंट आपके लिए है, तो याद रखेंगे 12 नवंबर 1945 को, 12 नवंबर 1945 को, ठीक है। तो आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। अगर वही आपसे प्रश्न पूछा जाए कि आज़ाद हिंद सरकार की स्थापना किसने किया था, तो सुभाष चंद्र बोस ने किया था 21 अक्टूबर उन्नीस को। जितना आपसे डिस्कशन हो सकता है मैं आपको पूरा प्रोवाइड कराऊंगा ताकि आप डिस्कशन के साथ जो है अपना रिवीजन कर पाएंगे। भारत के विभाजन को टालने का जो अंतिम अवसर जो है समाप्त हो गया था, अंतिम अवसर, तो देखिए इसका जो सही आंसर हो जाएगा कैबिनेट मिशन को अस्वीकार करने के साथ ही हुआ था। तो तेईस का जो आंसर है हमारा यहाँ पे सी सही हो जाएगा। भारत का विभाजन सांप्रदायिकता के आधार पर हुआ था, ये सभी को पता है। और अगर हम बात कर लेते हैं दोस्तों कि इस मिशन के जो अध्यक्ष कौन थे, तो सर पैथिक लॉरेंस थे, सर पैथिक लॉरेंस। तो आप इसको अच्छे से याद रखेंगे, भूलेंगे नहीं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, आगे प्रश्न बोला है कि इनमें से किस वायसराय ने सबसे पहले पृथक निर्वाचन मंडल की व्यवस्था मुसलमानों को जीतने एवं उन्हें कांग्रेस के विरुद्ध करने के लिए इस्तेमाल किया था? तो इसका सही आंसर आपका 24 का क्या होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा लॉर्ड मिंटो द्वितीय हो जाएगा, डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सिंधु घाटी सभ्यता को जानने का जो स्रोत है वहां पाई गई है कहाँ पे? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हो जाएगा हमारे हिसाब से ऑप्शन नंबर यहाँ पे ई सही इसका उत्तर हो जाएगा। देखिए हड़प्पा सभ्यता को जानने का जो स्रोत मुख्यतः है या आपका देखा जाए तो पुरातात्विक हो जाएगा। पुरातत्व स्रोतों में मुहरें सबसे महत्वपूर्ण हैं, ठीक है। तो हमारा उत्तर जो है एक से अधिक हो जाएगा। उपनिषद पुस्तकें हैं, उपनिषद पुस्तकें हैं तो दर्शन पर हैं। किस पे दर्शन है? दर्शन पे आपका यहाँ पे आधारित है, तो ऑप्शन हमारा यहाँ पे डी हो जाएगा। इसमें हमारा यहाँ पे मिलान करके बताना है। देखिए यहाँ पे महाजनपद और यहाँ पे राजधानी दिया गया है, तो हम इसको अच्छे से देख लेते हैं किस तरीके से यहाँ पे आ, कौन सा नंबर है हमारा यहाँ पे 27 नंबर है ना, तो बताइएगा किस तरीके से क्या ये मैच करेगा दोस्तों। एक सेकेंड, हाँ चलिए 27 की अगर हम बात कर लेते हैं, जो आपका यहाँ पे मत्स्य दिया गया है, मत्स्य की अगर हम बात कर लेते हैं तो यह हमारा हो जाएगा विराटनगर, कुरु हमारा हो जाएगा इंद्रप्रस्थ हो जाएगा, सूरसेन हमारा यहाँ पे मथुरा हो जाएगा और आपका यहाँ पे अस्मक जो है यहाँ पे पोतन हो जाएगा। तो आप याद रखेंगे। अगर वही अगर हम बात कर लेते हैं महाजनपद के बारे में, तो छठी शताब्दी ईसा पूर्व में 16 महाजनपद जो है अस्तित्व में आया था, तो आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। यहाँ से भी आपका प्रश्न जो है प्रश्न एग्जाम में आता है। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है 28 नंबर कि वह स्थान जहां पाक अशोक ब्राह्मी लिपि का यहाँ पे पता चला था। सही आंसर हो जाएगा अनुराधापुर। क्या हो जाएगा? अनुराधापुर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अनुराधापुर जो है उत्तरी श्रीलंका की राजधानी थी, उत्तरी श्रीलंका की राजधानी थी। प्रसिद्ध बौद्ध बौद्ध विद्वान अश्वघोष किसके समकालीन था? किसके समकालीन था? तो आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी कनिष्क का। क्या हो जाएगा? कनिष्क। देखिए अश्वघोष जो है आपका पाटलिपुत्र के निवासी थे। अश्वघोष को कनिष्क अपने साथ जो है लेकर गया था। आगे भी आपका यहाँ पे मिलान करना है। देखिए जो आपका यहाँ पे तुरुकुलुरा की अगर हम बात कर लेते हैं ये आपका दर्शन हो जाएगा, और तोलाकपियन की अगर हम बात कर ले हैं तो ये आपका व्याकरण हो जाएगा। शिल्पाधिकारम ये आपका हो जाएगा प्रेम कथा, और मणिमेखले जो है ये आपका हो जाएगा वणिक कथा। तो आप याद रखेंगे। आगे हमारा प्रश्न है थर्टी वन नंबर कि गांधार कला शैली का एक संश्लेषण है। गांधार कला शैली का एक संश्लेषण है दोस्तों, तो आंसर हो जाएगा भारतीय तथा यूनानी कला का हो जाएगा। डी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। गांधार कला और मथुरा कला का जो संबंध है कुषाण वंश से है। किससे है? कुषाण वंश से। इस कला का पोषण मुख्यतः कनिष्क द्वारा किया गया था। किसके द्वारा? कनिष्क के द्वारा ये किया गया था। आगे हमारा प्रश्न भी मिलान करके बताना है, तो चलिए इसको हम फटाफट मिला लेते हैं। थर्टी टू का किस तरीके से क्या मैच करेगा। अगर हम स्तूप की बात कर लेते हैं तो हमारा यहाँ पे सांची हो जाएगा, ठीक है। चित्रकारी आपका हो जाएगा यहाँ पे बाघ हो जाएगा। कनिष्क की सिर विहीन मूर्ति की अगर हम बात कर लेते हैं तो यह हमारा मथुरा हो जाएगा, और दशावतार मंदिर जो है हमारा ये देवगढ़ में पड़ता है, तो आप इसको अच्छे से याद रखेंगे, ठीक है। भारत के सबसे सुंदर स्तूपों में एक जो है हमारा एक सांची का स्तूप है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन मोक्ष के साधन के रूप में ज्ञान, कर्म तथा भक्ति को महत्व देता है?
आंसर हो जाएगा भगवत गीता। क्या हो जाएगा? भगवत गीता। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। भगवत गीता सभी पुराणों में सबसे महत्वपूर्ण माना जाता है। वैदिक ग्रंथों के प्रसिद्ध भाष्यकार सायन निम्न में से किस राजवंश के अंतर्गत जो है सक्रिय थे? आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ई। देखिए अगर हम बात कर लेते हैं सायन के बारे में, तो सायन जो थे दोस्तों संत विद्यारण्य माधव के भाई थे। सायन सर्वमान्य महान यहाँ पे भाष्यकर्ता थे, तो आप दोनों पॉइंट याद रखेंगे। यहाँ पे देखिए हमारा युद्ध दिया गया है और यहाँ पे उसका वर्ष दिया गया है, तो इसको हम अच्छे से देख लेते हैं। जैसे चंदावर युद्ध की बात कर लेते हैं तो हमारा ग्यारह सौ चौरानवे में हुआ था, ग्यारह सौ चौरानवे। तैमूर का जो आक्रमण हुआ था तेरह सौ अंठानवे में हुआ था। तालीकोटा युद्ध सभी को पता है पंद्रह सौ पैंसठ में हुआ था और घाघरा का युद्ध जो है आपका पंद्रह सौ उनतालीस में हुआ था। तो चलिए आगे हम देख लेते हैं। आगे है जब्ती प्रणाली जो है किसकी उपज थी? जब्ती प्रणाली, देखिए जब्ती प्रणाली की अगर हम बात कर लेते हैं तो हमारा उत्तर जो है अकबर से संबंधित है, डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अकबर के राजस्व मंत्री जो थे दोस्तों वो आपके टोडरमल थे। कौन थे? टोडरमल। टोडरमल अकबर के सेवा से पूर्व शेरशाह के दरबार में रहते थे। तो आप इस पॉइंट को अच्छे से याद रखेंगे, यहाँ से कई बार प्रश्न जो है पूछा गया है। अगर हम बात कर लेते हैं कि टोडरमल ने पंद्रह सौ अस्सी ईस्वी में दहसाला पद्धति जो है यहाँ पे लागू किया था, दहसाला पद्धति। भारत का आखिरी मुगल सम्राट कौन था? सभी को पता होगा कि भारत का जो आखिरी मुगल सम्राट था वो आपका बहादुर शाह जफर हो जाएगा। ऑप्शन हमारा यहाँ पे बी सही उत्तर हो जाएगा। और मुगल वंश का जो प्रथम शासक था वो आपका हमारा बाबर था, बाबर। चलिए आगे देख लेते हैं। आगे प्रश्न है आपका थर्टी एट नंबर, भारत को एक संविधान देने का प्रस्ताव संविधान सभा द्वारा पारित किया गया था कब? तो ये कब पारित किया गया था? तो जनवरी यानी 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस में, 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस। Option number B correct answer हो जाएगा। देखिए अगर हम प्रस्तावना की बात कर लेते हैं, उस उद्देश्य प्रस्ताव, तो संविधान सभा के साथ पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा प्रस्तुत किया गया था 13 दिसंबर 1946 में। ठीक है, 13 दिसंबर 1946 में। नेक्स्ट प्रश्न है, किस वाद के फैसले में सर्वोच्च न्यायालय ने सर्वप्रथम घोषित किया कि उद्देशिका संविधान का हिस्सा नहीं है? वेरी इंपॉर्टेंट। तो इसका आंसर याद रखेंगे, बेरूबाड़ी जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। देखिए बेरूबाड़ी बनाम मद्रास राज्यवाद जो है 1960 में हुआ था, वर्ष 1960 में लाया गया था। इस वाद में प्रस्तावना को संविधान का अंग जो है नहीं माना गया था, तो आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। अगर हम बात कर लेते हैं कि बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा प्रस्तावना में अब तक केवल एक बार जो है संशोधन किया गया है, तो आप इसको अच्छे से याद रखेंगे, भूलेंगे नहीं। और वही प्रस्तावना से ये प्रश्न आपका आता है कि प्रस्तावना को संविधान का हृदय और आत्मा जो है कहा गया है।
चलिए आगे प्रश्न है, मिलान करना है, अनुच्छेद के बारे में दिया गया है। जैसे हमारा 312 जो अनुच्छेद है ये किस में जाएगा दोस्तों? अखिल भारतीय सेवा में जाएगा, अखिल भारतीय सेवा। अनुच्छेद 155 यह आपका राज्यपाल की नियुक्ति से संबंधित है। 324 की बात कर लेते हैं तो यह आपका निर्वाचन आयोग से है और 315 जो है हमारा यहाँ पे लोक सेवा आयोग से है। तो ऑप्शन आप अरेंज कर लेंगे। राष्ट्रपति के सिफारिश के बगैर कोई विधेयक जो कर लगाता है विधायिका में नहीं रख रखा जा सकता। यह प्रावधान भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? तो इसका सही आंसर आपका 41 का हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, अनुच्छेद 117। अनुच्छेद 117 जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा, आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है, यानी इनमें से आपका गलत कौन सा है? देखिए 42 की अगर हम बात कर लेते हैं, जो हमारा यहाँ पे राज्यसभा में सीटों का जो आवंटन है द्वितीय अनुसूची, यही हमारा यहाँ पे गलत हो जाएगा। देखिए जो हमारा राज्यसभा का जो सीटों का जो आवंटन है ये आपका फोर्थ अनुसूची में है, चौथे अनुसूची में। वर्तमान में हमारा बारह अनुसूची जो संविधान में दिया गया है, तो आप इसको सभी को याद ही रखेंगे। बाकी हमारा सार्वजनिक स्वास्थ्य एवं स्वच्छता जो है राज्य सूची सही है। जनगणना जो है हमारा संघ सूची के अंतर्गत आता है। दस दल बदल जो है हमारा दसवीं अनुसूची के अंतर्गत आता है। आगे है, आगे प्रश्न है कि भाषाई आधार पर राज्यों का पुनर्गठन जो है कब किया गया था? भाषाई आधार पर तो ये किया गया था, ऑप्शन के हिसाब से हमारा ऑप्शन नंबर यहाँ पे ई हो जाएगा। देखिए एक नवंबर 1956 को सातवां संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा जो है कि राज्यों का पुनर्गठन किया गया था। ठीक है, चलिए आगे देख लेते हैं कि मौलिक अधिकार क्या है। मौलिक अधिकार जो है आपका क्या है बताइएगा। तो ये एक प्रकार से वाद योग्य है, ऑप्शन हमारा यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा। मौलिक अधिकार भारतीय संविधान में अमेरिका से लिया गया है और वही अगर हम बात कर लेते हैं मूल संविधान में सात मौलिक अधिकार का प्रावधान किया गया है, जिसमें से वर्तमान में फिलहाल में अभी हमारा छह मौलिक अधिकार है। ठीक है, छह मौलिक अधिकार है, आपको याद ही होगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हमारा है 45 नंबर, जब सर्वोच्च न्यायालय किसी व्यक्ति अथवा संस्था को उसके दायित्व के निर्वहन हेतु लेख जारी करता है तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं परमादेश। क्या कहते हैं? परमादेश, यानी आदेश देना। देखिए परमादेश रिट का अर्थ होता है कि हम आदेश देते हैं, हम आदेश देते हैं। आगे है कि संसदा संसदात्मक यानी संसदात्मक शासन व्यवस्था जो है किसमें है? आंसर हो जाएगा विधायिका का कार्यपालिका पर नियंत्रण होता है। ऑप्शन हमारा यहाँ पे डी करेक्ट आंसर हो जाएगा।
निम्न में से कौन सा एक मूल अधिकार राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान समाप्त या सीमित नहीं किया जा सकता है? देखिए, इसका सही आंसर की अगर हम बात कर लेते हैं तो हमारा उत्तर हो जाएगा व्यक्तिगत स्वतंत्रता तथा जीवन का अधिकार, बी इसका उत्तर हो जाएगा। संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से किस एक के अंतर्गत संघ की कार्यपालिका शक्तियां जो है राष्ट्रपति में निहित है, राष्ट्रपति में निहित है। आंसर हो जाएगा अनुच्छेद तिरपन। अनुच्छेद तिरपन जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा, आप इसको अच्छे से याद रखेंगे, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं। अनुच्छेद अगर बावन की बात कर लेते हैं तो इसके इसके क्या है कि राष्ट्रपति पद का यहाँ पे सृजन किया गया है, तो नोट कीजिएगा आप सभी लोग। लोकसभा के निर्वाचन के लिए नामांकन पत्र पूछ रहा है, नामांकन पत्र। आंसर आपका हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, भारत के किसी नागरिक द्वारा जिसका नाम किसी निर्वाचन क्षेत्र की मतदाता सूची में है दाखिल किया जा सकता है। तो ऑप्शन हमारा यहाँ पे सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, बोला है कि लोकसभा द्वारा विचारार्थ भेजे गए वित्त विधेयक को राज्यसभा अधिकतम कितने समय तक जो है रोके रख सकती है, यानी रोक करके रख सकता है। तो आंसर आपका हो जाएगा चौदह दिन, याद रखेंगे चौदह दिन, ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे डी हो जाएगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 109 में धन विधेयक की जो प्रक्रिया है दिया गया है, 109 अनुच्छेद। निम्नलिखित में से किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम ने मौलिक अधिकारों की सूची जो है इसमें संपत्ति के अधिकार को हटा दिया है? तो आप सभी लोग अच्छे से याद रखेंगे, हमारा उत्तर हो जाएगा चौवालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम 1978 इसका उत्तर हो जाएगा। देखिए सात मौलिक अधिकार था, अब क्या है कि वो अच्छा हो गया है, अब इसको हटा करके संपत्ति का अधिकार कर दिया गया है और अनुच्छेद 300 ए में इसको रखा गया है, ठीक है। आगे प्रश्न है, यदि किसी राज्य की विधानसभा का अध्यक्ष स्पीकर पद जो है अपना त्यागना चाहे तो उसे अपना त्यागपत्र जो है देना चाहिए किसको, या फिर वो किसको अपना त्यागपत्र जो है देता है? सही आंसर हो जाएगा उपाध्यक्ष को देता है, सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे कि लकड़ी, लोहे व मोम के समान आकार के टुकड़ों को समान ऊंचाई से पृथ्वी पर गिराया जाता है तो कौन सी टुकड़ा जो है सर्वप्रथम पृथ्वी की सतह पर पहुंचेगा? पृथ्वी की सतह पर पहुंचेगा तो आंसर हमारा हो जाएगा सभी सात पहुंचे, यानी सभी साथ साथ जो है पहुंचेंगे, डी इसका उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, वायु में चल रही ध्वनि तरंगे परिवहन करती हैं। वायु में चल रही ध्वनि तरंगे जो है परिवहन करती हैं ऊर्जा का, क्या हो जाएगा? ऊर्जा, ऑप्शन नंबर डी। आगे प्रश्न है, विकसित लेजर व्यक्ति यानी व्यक्तिकरण मापी अंतरिक्ष अंतरिक्ष एंटीना परियोजना का जो है क्या प्रायोजन है, क्या प्रायोजन है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, गुरुत्वीय त्वरणों का यानी गुरुत्वीय तरंगों का यहाँ पे पहचान करना, बी इसका आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित अवस्थाओं में से किसमें गीले कपड़े जो है सबसे जल्दी सूख जाएंगे? गीले कपड़े जो है सबसे जल्दी यहाँ पे सूख जाएंगे तो 20% आर्द्रता 60 डिग्री सेल्सियस यहाँ पे ताप तापक्रम हो जाएगा, तो हमारा उत्तर जो है यहाँ पे डी हो जाएगा। सफ़ेद प्रकाश में उपस्थित निम्नलिखित रंगों में से कौन सा रंग शीशे के प्रिज्म द्वारा सबसे कम जो है प्रचलित किया होता है या फिर प्रचलित होता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, लाल रंग। क्या हो जाएगा? Red colour. पूर्ण सूर्य ग्रहण के दौरान सूर्य को सीधे देखने से आंख में अपरिवर्तनीय क्षति पहुंचती है। रेटिना का जलना सूर्य की किरणों के निम्न घटनों या फिर निम्न घटकों में से किस एक के कारण जो है होता है? देखिए अगर हम इसकी आंसर की बात कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 58 का हो जाएगा अल्ट्रावायलेट प्रकाश हो जाएगा, सी इसका आंसर हो जाएगा। एक मकान में दो बल्बों में से एक दूसरे से अधिक यानी रोशनी देता है, चमकदार है, इन दोनों में से किस बल्ब में उच्चतम अवरोधक है? उच्चतम अवरोधक है, आंसर हो जाएगा मंद रोशनी वाले बल्ब में, ए इसका सही आंसर हो जाएगा। यदि यदि 60 वाट का बल्ब प्रतिदिन 5 घंटे प्रयोग किए जाएं तो 30 दिन में कितने यूनिट जो है बिजली खर्च होगा? तो इसका आंसर क्या होगा? तो देखिए 60 नंबर है तो इसका आंसर आप सभी लोग आराम से निकाल सकते हैं। देखिए 60 गुणे पाँच गुणे तीस, अब बटे में आप सब लोग यहाँ पे 1000 कर देंगे, ठीक है। तो देखिए एक जीरो से एक जीरो, एक जीरो से एक जीरो, पाँच दूना के दस, ठीक है। अब यहाँ से दो तिया छः, मतलब दो तिहाई छः, अब यहाँ पे आप इसको गुणा कर देंगे तो आपका यहाँ पे उत्तर आ जाएगा 9 यूनिट आ जाएगा। तो हमारा उत्तर जो है यहाँ पे बी हो जाएगा। गॉड पार्टिकल है, गॉड पार्टिकल जो है दोस्तों, तो ये आपका हिग्स बोसान हो जाएगा, Higgs boson option number B. Next प्रश्न है कि अधोलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित है, इनमें से हमारा सही कौन सा है? देखिए अगर हम सही की बात कर लेते हैं तो हमारा ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे ई सही हो जाएगा। इलेक्ट्रॉन की अगर हम बात कर लेते हैं तो यहाँ पे देखिए इलेक्ट्रॉन का नाम जो है दोस्तों जे थॉम्सन के द्वारा ये खोजा गया है। और अल्ट्राकन की बात कर लेते हैं तो अरेस्ट रदरफोर्ड हो जाएगा। प्रोटॉन आपका हो जाएगा यहाँ पे, अ, प्रोटॉन आपका गोल्ड स्टीनर हो जाएगा। और पॉजिट्रॉन की अगर हम बात कर लेते हैं तो हमारा हो जाएगा कार्ल एंडरसन हो जाएगा। चलिए आगे देख लेते हैं। 63 नंबर, किसी परमाणु नाभिक का आइसोटोप वह नाभिक है जिसमें वह नाभिक है जिसमें प्रोटॉनों की संख्या समान होती है परंतु न्यूट्रॉनों की संख्या जो है भिन्न होती है। तो हमारा आंसर जो है यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा।
निम्नलिखित पदार्थों में से कौन सा फोटोग्राफी में एक एंटी एंटी एंटीक्लोर एंटीक्लोर के रूप में भी प्रयुक्त होता है? एंटीक्लोर। देखिए इसका जो सही आंसर हो जाएगा 64 का ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे बी हो जाएगा, सोडियम थायोसल्फेट। सोडियम थायोसल्फेट इसका उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित मिश्र धातुओं में से किसे अमलगम कहते हैं? किसे अमलगम कहते हैं? तो पारा जस्ता, पारा जस्ता ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे सी हो जाएगा। अमलगम एक अन्य धातु के साथ जो है पारा का मिश्र धातु है। निम्नलिखित में से कौन रासायनिक उर्वरक नहीं है? रासायनिक उर्वरक जो है हमारा यहाँ पे नहीं है। आंसर हो जाएगा sodium sulphate. Sodium sulphate option number B correct हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक जो है चाइनीज वाइट कहलाता है? चाइनीज वाइट कहलाता है। आंसर हो जाएगा zinc oxide. Zinc oxide option number D. एक परजीवी पर दूसरे परजीवी के आश्रित रहने को क्या कहते हैं? आश्रित रहने को क्या कहते हैं? आंसर हो जाएगा उपपरजीवी। क्या हो जाएगा? उप, यानी उसके ऊपर तो आप उप से समझेंगे और परजीवी तो परजीवी ही होगा। आंसर हमारा यहाँ पे बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। मानव सदृश लघुत्तम कपि है, मधु लघुत्तम कपि है। आंसर हो जाएगा गिबन, गिबन यानी ऑप्शन नंबर ए। निम्न में से किसमें लिंग गुणसूत्र जो है नहीं होते हैं? आंसर हो जाएगा छिपकली, छिपकली यानी ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। गुणसूत्र की अगर खोज की बात कर लेते हैं तो ट्रांसबर्गर ने किया था, ट्रांसबर्गर ने किया था। निम्नलिखित में से कौन सा मानव दंत केवल स्थायी दंत विन्यास में प्रकट होता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी चवर्णक हो जाएगा, option number B correct answer हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन एक प्रतिवर्ती क्रिया जो है नहीं है? रिफ्लेक्स एक्शन। आंसर हो जाएगा हाथ का हिलना। हाथ का हिलना जो है आपका यहाँ पे एक परवर्त यानी प्रतिवर्ती क्रिया नहीं है, डी इसका उत्तर हो जाएगा। बाकी श्वास है, लार है और आपका यहाँ पे हार्ट पंप भी है। मादा जनन पथ में पहुंचने के पश्चात मानव शुक्राणु अपनी निषेचन क्षमता जो है सुनिश्चित रखते हैं। आंसर हो जाएगा एक से दो दिनों के लिए, डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। गाय और भैंस को गाय और भैंस के थनों में दूध दुग्ध यानी दूध उतारने के लिए किस हार्मोन की जो है सुई लगाई जाती है? यहाँ पे इंजेक्शन के बारे में पूछा है, सभी को पता है ऑक्सीटोसिन हो जाएगा, यानी ऑक्सीटोसिन ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा।
निम्नलिखित में से कौन सा युग्म जो है सही सुमेलित नहीं है? याद रखेंगे गलत इसमें कौन सा है। देखिए पचहत्तर की अगर हम बात करते हैं तो इसमें क्या हमारा गलत हो जाएगा। विटामिन बी बारह की बात कर लेते हैं तो प्रति अरक्तता कारण हो यहाँ पे सही है। विटामिन सी प्रति स्कर्वी कारक सही है। विटामिन जो है हम डी जो है हमारा यहाँ पे बंध्यता, बंध्यता रोधी कारक, यही हमारे यहाँ पे गलत हो जाएगा। ठीक है, तो प्रतिरक्षी कारण यहाँ पे होना चाहिए विटामिन डी का। बाकी विटामिन के जो दिया गया है यहाँ पे प्रति रक्त स्रावी कारक यहाँ पे सही हो जाएगा, तो हमारा यहाँ पे सी गलत हो जाएगा। आगे प्रश्न है कि देवदार, फर, स्प्रूस, लार्च और सरू के प्रसिद्ध लकड़ी के पौधे हैं, कई पहाड़ी क्षेत्रों में भी व्यापक रूप से पाए जाते हैं। आंसर हो जाएगा जिम्नोस्पर्म जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। यहाँ पे देखिए मिलान करके बताना है तो मिलाते हैं। जैसे अगर हम फल की बात कर लेते हैं तो फल हमारा यहाँ पे हो हो जाएगा अंडा से, बीज हमारा हो जाएगा बीजांड, काष्ठ जो है यह आपका हो जाएगा तना, और मंड जो है आपका पत्ती हो जाएगा। ऑप्शन आप अरेंज कर लेंगे। स्टार्च और सेलुलोज के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन जो है सही है, सॉरी कौन सा कथन जो है यहाँ पे गलत है, सही नहीं है, तो देख लेते हैं। देखिए दोनों का वानस्पतिक उद्भव है, सही है। दोनों बहुलक हैं, ये भी आपका यहाँ पे सही है। आयोडीन के साथ जो है दोनों रंग प्रदान करते हैं, यही हमारा यहाँ पे गलत हो जाएगा, तो सी हमारा यहाँ पे गलत हो जाएगा। बाकी दोनों ग्लूकोज अणु से निर्मित है, यह हमारा सही है। आगे प्रश्न है, मिलान करना है। देखिए जो आपका यहाँ पे एंथ्रेक्स दिया गया है, यह आपका हो जाएगा कि एक बीज जो जैव युद्ध, युद्ध में काम आता है। थैलेसीमिया आपका हो जाएगा यहाँ पे दोषी जीन से उत्पन्न रोग। और सरो, सरोगेसी, सरोगेसी आपका हो जाएगा गर्भ की किराएदारी हो जाएगा। और यहाँ पे ट्रांसजेनिक्स की अगर हम बात कर लेते हैं तो ये आपका हो जाएगा जीनोम में परिवर्तन करने वाला विज्ञान। तो याद रखेंगे सभी लोग। 80 नंबर क्या है, बोला कि बैकेलाइट निम्नलिखित के संघनन से बनता है, निम्नलिखित के संघनन से बनता है। आंसर आपका हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 80 का ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे ई हो जाएगा, उपरोक्त में से कोई नहीं या फिर ओ, आ, यहाँ पे एक से अधिक हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे हम देख लेते हैं। जैसे एड्स विषाणु में होता है, एड्स विषाणु में होता है, आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा आरएनए प्लस प्रोटीन हो जाएगा, आरएनए प्लस प्रोटीन। देखिए आरएनए का मुख्य कार्य जो होता है प्रोटीन संश्लेषण में सहायता करना होता है। एड्स का आपका फुल फॉर्म याद रखेंगे, एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम हो जाएगा। ठीक है, आगे प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन जैव विकास की अवधारणा से संबंधित है? अवधारणा से संबंधित है। आंसर हो जाएगा चार्ल्स डार्विन। चार्ल्स डार्विन इसका सही उत्तर हो जाएगा। इन्होंने जैव विकास से संबंधित प्राकृतिक चयन जो है सिद्धांत दिया था। इन्होंने अपनी पुस्तक द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज में इनकी अवधारणा को प्रस्तुत किया गया है। आगे हमारा मैथ्स का क्वेश्चन है, तो आप सब लोग टारगेट बैच में आप फटाफट जुड़िए, वहां से आप सभी लोग को पीडीएफ दिया जाएगा, वो भी डिस्कशन के साथ दिया जाएगा। तो टारगेट बैच अभी स्टार्ट नहीं हुआ है, बहुत ही जल्द आपका यहाँ पे एक अनाउंस किया जाएगा किस तरीके से टारगेट बैच में आपको जुड़ना है, कितना एक, एक मिनिमम फ़ी देना है, बहुत ही कम फी है, ठीक है। जो लोग बिहार एसएससी सीजीएल से कम से कम तीन चार सौ बच्चे जुड़े हुए थे उनको पता होगा, पूरा एग्जाम तक वो हमसे जुड़े हुए थे। अब बहुत सारा उनको प्रैक्टिस जो है बहुत अधिक दिया गया था। आगे देखेंगे, चूरिया घाट की पहाड़ियाँ नेपाल में स्थित है, ये पहाड़ियाँ जो है हिस्सा है किसका? तो आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। हमारा जियोग्राफी क्वेश्चन यहाँ पे स्टार्ट हो गया है। तो क्या है क्वेश्चन? 93 नंबर है ना, तो 93 का क्या हो जाएगा? तो ये आपका हो जाएगा शिवालिक का है, याद रखेंगे शिवालिक का। आप इसको समझिएगा, शिवालिक की पहाड़ियाँ जो है ब्रह्म हिमालय की पर्वतमाला है, ब्रह्म हिमालय की पर्वतमाला है। शिवालिक रेंज हिमालय की नवीनतम रेंज है। आगे प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी आग्नेय शैल नहीं है? आग्नेय शैल नहीं है। देखिए इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, इसका उत्तर हो जाएगा। आग्नेय शैल के जो उदाहरण होते हैं आपके ग्रेनाइट हो जाएगा और डायोराइट हो जाएगा, बेसाल्ट हो जाएगा, गैब्रो हो जाएगा और ऑब्सीडियन हो जाएगा, एंडेसाइट हो जाएगा। ये सब आपको यहाँ पे आग्नेय शैल का ये सब उदाहरण माना जाता है। अगर हम वही बात कर लेते हैं डोलोमाइट के बारे में, तो ये आपका आग्नेय शैल नहीं है। चलिए आगे हमारा प्रश्न है कि तटीय मैदानों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन से सही नहीं है, यानी इनमें हमारा गलत कौन सा है। देखिए पश्चिमी तटीय मैदान जो है आपका निमज्जित समुद्र तट है जो कि सही है। पूर्वी तटीय मैदान जो है उन्मज्जित समुद्र तट है, ये हमारा गलत हो जाएगा। सी हमारा जो बोला कि पूर्वी तटीय सेल्फ संकरा है और तट जो है बहुत चौड़ा है, ये आपका सही है। पश्चिमी तटीय मैदान जो है गोवा में सबसे संकरा है, ये भी हमारा यहाँ पे सही है। चलिए आगे देख लेते हैं, राजस्थान के उदयपुर में निम्नलिखित में से किस खनिज का यहाँ पे भंडार है? राजस्थान के उदयपुर में दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे ई हो जाएगा। देखिए उदयपुर की अगर हम बात कर लेते हैं तो इसमें आपका सीसा हो जाएगा, उसके बाद यहाँ पे जस्ता भी हो जाएगा। तो उत्तर हमारा यहाँ पे एक से अधिक यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसको प्रमुख पतन के रूप में मंजूरी दी गई है? प्रमुख पतन के रूप में मंजूरी दिया गया है। आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी वधावन, याद रखेंगे वधावन। पूर्वोत्तर भारत की दी गई पहाड़ियों को उत्तर से दक्षिण दिशा के सही क्रम में व्यवस्थित कीजिए और सही विकल्प का यहाँ पे चयन कीजिए।
देखिए इसमें आपका मिसमी पहाड़ियाँ हो जाएगा पहले, फिर आपका यहाँ पे पटकाई बम हो जाएगा, नागा पहाड़ियाँ हो जाएगा, फिर आपका यहाँ पे मिजो पहाड़ियाँ हो जाएगा। तो सही आंसर हमारा यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। 99 देख लेते हैं। बोला कि उत्तर बिहार के मैदान को पश्चिम से पूरब दिशा में व्यवस्थित कीजिए। देखिए दोस्तों इसका जो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यानी मोतिहारी का मैदान, मधुबनी का मैदान, सहरसा का मैदान हो जाएगा, फिर आपका यहाँ पे चौथे के बाद दूसरा अररिया का मैदान, फिर आपका कटिहार का मैदान। तो ऑप्शन हमारा यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस स्थान, किन स्थानों पर नाभिकीय विद्युत संयंत्र जो है स्थित नहीं है? तो स्थित नहीं है तो देखिए इसका जो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, जयपुर। जयपुर में आपका यहाँ पे स्थित नहीं है। ऊसर मृदा किस जिले में पाई जाती है? ऊसर मृदा जो है आपके कौन से जिले में पाई जाती है? आंसर हो जाएगा सिवान जिला। क्या हो जाएगा? सिवान जिला। निम्नलिखित में से कौन सा तत्व जो है पृथ्वी की परपटी परपटी में क्रमशः उच्चतम और निम्नतम मात्रा में पाया जाता है? आंसर हो जाएगा ऑक्सीजन और मैग्नीस मैग्नीशियम हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। ऑक्सीजन की जो मात्रा होता है आपका छियालीस दशमलव छः जीरो हो जाएगा, मैग्नीशियम आपका तो दो दशमलव जीरो नौ हो जाएगा। भारत में अधिकतम संख्या में चक्रवात जो है कहाँ आते हैं? देखिए अधिकतम संख्या की बात कर लेते हैं तो आपका उड़ीसा में सबसे अधिक यहाँ पे आते हैं, बी इसका उत्तर हो जाएगा। आगे की रोस-, रोसब्बी तरंगे से आप क्या समझते हैं? रोसब्बी तरंगे से आप क्या समझते हैं? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई इसका उत्तर हो जाएगा। ठीक है, पृथ्वी यहाँ पर अगर हम बात कर लेते हैं कि रोसब्बी तरंगे स्वाभाविक रूप से तरल पदार्थों में घूर्णन होती है। यह निचले वायुमंडल की पवन है। अधिक ऊंचाई में पवनों की बृहत्काय घुमावदार बहाव होती है। निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तकनीक और यहाँ पे फसल उपयोग दिया गया है। देखिए अगर हम बात कर ले परिशुद्ध कृषि की बात कर लेते हैं तो यही हमारे यहाँ पे बाजार की मांग के अनुसार फसल उत्पादन नियंत्रित करना, यही हमारे यहाँ पे गलत हो जाएगा। एक सेकेंड, हाँ ठीक है, तो इसका जो सही आंसर हमारा यहाँ पे ऑप्शन नंबर ई हो जाए, सॉरी ऑप्शन नंबर हमारे यहाँ पे डी हो जाएगा। ठीक है, बाकी जो हमारा यहाँ पे दिया गया है कि अपगलन जो है रेटिंग आपका जूट सही है, रेटून जो है हमारा गन्ना सही है, और पलवार जो है हमारा नमी बनाए रखना ये भी हमारा सही है।
सिमलीपाल राष्ट्रीय उद्यान जो है कहाँ पर स्थित है? सभी को याद होगा कि सिमलीपाल राष्ट्रीय उद्यान जो है ये आपको उड़ीसा में देखने को मिलता है। डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। उड़ीसा राज्य में मयूरभंज जिला में स्थित है। कहाँ पे है? मयूरभंज जिला में स्थित है। तो कभी कभी ये भी आपका प्रश्न पूछता है। और सिमलीपाल जो है दोस्तों किसके लिए प्रसिद्ध है? तो बाघ अभ्यारण्य के लिए प्रसिद्ध है, बाघ अभ्यारण्य के लिए। निम्नलिखित में से कौन से दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है? सबसे ऊंची चोटी की बात कर लेते हैं तो यह हमारा हो जाएगा, एक सेकेंड, कौन सा नंबर है ये हमारा? 107 नंबर है ना, तो इसको हम अच्छे से फिर से देख लेते हैं। यह हमारा हो जाएगा अनाईमुड़ी, ऑप्शन नंबर बी। हिम तेंदुआ राज्य पशु कौन सा है? देखिए हिम तेंदुआ राज्य पशु की बात कर लेते हैं तो ये हमारा ऑप्शन नंबर यहाँ पे ई करेक्ट हो जाएगा। हिम तेंदुआ हिमाचल प्रदेश और संघ शासित जो आपका लद्दाख है यह आपका राजकीय पशु है। तो यहाँ पे ए और बी यानी उत्तर हमारा एक से अधिक इसका उत्तर हो जाएगा। आगे है हमारा यहाँ पे सीसा का नाम और यहाँ पे सॉरी माफ कीजिएगा सीमा का नाम और यहाँ पे देश पूछ रहा है कौन सुमेलित नहीं है, गलत कौन सा है। तो हमारे यहाँ पे डूरंड लाइन जो है हमारा भारत और बांग्लादेश, यही हमारा गलत हो जाएगा। डूरंड लाइन की बात कर लेते हैं तो हमारा अफगानिस्तान और भारत के बीच के जो है सीमा रेखा है। बाकी हमारा रेड क्लिप जो दिया गया है भारत और पाकिस्तान सही है, मैकमोहन भारत और चीन सही है, पाक जलडमरू मध्य जो है हमारा भारत और श्रीलंका सही है। निम्नलिखित में से कौन सरकारी प्रतिभूतियों का सबसे बड़ा जो है धारक है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाणिज्य bank, option number A correct हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है निम्न में से कौन सी समितियां का युग्म जो है सही सुमेलित नहीं है? समिति और सिफारिश दिया गया है। देखिए अब इसको समझते हैं अच्छे तरीके से। कौन सा नंबर है? ग्यारह नंबर है, है ना। इसका आंसर जो है आपका नरसिम्हन समिति जो है उर्वरक कंपनियों का विनिवेश, यही हमारा गलत हो जाएगा। देखिए नरसिम्हन समिति का जो संबंध होता है बैंकिंग क्षेत्र में सुधार के लिए है। बाकी आपका मालेगांव समिति है माइक्रो फाइनेंस से है, तारापुर समिति जो है आपका पूंजी खाता परिवर्तनीयता से है, राजा चेल्लैया समिति जो है आपका भारत में कर सुधार से है। तो आप याद रखेंगे सभी लोग। पढ़ना लिखना अभियान किसे शिक्षित करने के लिए है? किसे शिक्षित करने के लिए है? तो ये आपका वयस्क हो जाएगा। क्या हो जाएगा? वयस्क, ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर हो जाएगा। आरबीआई द्वारा निम्न में से कौन सा संचालन जो है मौद्रिक संचरण में मदद करेगा? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई। देखिए आरबीआई की मौद्रिक नीति का जो प्राथमिक उद्देश्य है विकास को ध्यान में रखते हुए मूल्य स्थिरता बनाए रखना है, मूल्य स्थिरता जो है बनाए रखना है। सतत विकास के लिए मूल्य जो है स्थिरता आवश्यक शर्तें हैं। आगे प्रश्न हमारा है कि लघु वित्तीय बैंक का आरंभिक न्यूनतम पूंजी राशि जो है कितना होता है? तो ये हमारा होता है एक सॉरी एक सौ रुपये, एक सौ करोड़ रुपये, यानी सौ करोड़ रुपया यहाँ पे हो जाएगा।
बैंक हमारे गांव पहल जो है किसके द्वारा क्रियान्वित की जाती है? करंट का प्रश्न है। आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, जीविका सदस्य हो जाएगा, याद रखेंगे। बिहार के निम्न किस जिले में शहरीकरण की जो दर है पाँच प्रतिशत से अधिक है? पाँच परसेंट से यहाँ पे अधिक है। आंसर हो जाएगा नालंदा, ऑप्शन नंबर डी। किस राज्य ने बाल हृदय योजना शुरू किया है और इसके लिए कितनी राशि जो है निर्धारित की गई है? कितनी राशि? आंसर हो जाएगा बिहार, 300 करोड़, ऑप्शन नंबर डी। आगे के फैंटम कैपिटल शब्द जो है डैश से संबंधित है। आंसर हो जाएगा प्रत्यक्ष विदेशी निवेश से। प्रत्यक्ष विदेशी निवेश option number A correct answer हो जाएगा। वर्ष 2021-22 के लिए बिहार के बजट में कुल व्यय का जो आकार है कितना है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे सी सही हो जाएगा, याद रखेंगे दो लाख अठारह हजार तीन सौ दो दशमलव सात जीरो करोड़ हो जाएगा, सी इसका आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा मूल अधिकार विदेशी नागरिकों को प्राप्त नहीं है? विदेशी नागरिकों को प्राप्त नहीं है अभिव्यक्ति के स्वतंत्रता का अधिकार, ये हमारा विदेशी को नहीं प्राप्त, बाकी विधि के समक्ष समानता का यहाँ प्राप्त है, प्राण व दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार प्राप्त है, शोषण के विरुद्ध अधिकार यहाँ पे प्राप्त है। किस मिट्टी में चूना एवं क्षार की कमी जो है पाई जाती है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे आ, क्या हो जाएगा बताइएगा, बलथर, बलथर मिट्टी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। बलथर मिट्टी रेत एवं कंकड़ युक्त अम्लीय प्रकृति की होती है। बिहार में किस प्रकार के शैलों में पायराइट पाया जाता है? पायराइट जो है पाया जाता है। आंसर हो जाएगा विंध्यन क्रम शैल हो जाएगा, सी इसका सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? इनमें से आपका कौन सा है जो गलत है? तो गलत की बात कर लेते हैं तो इसमें हमारा सीसा जो है पूर्णिया, यही हमारा गलत हो जाएगा, ठीक है। तो आप इसको अच्छे से याद रखेंगे, भूलेंगे नहीं, ठीक है। तो पूर्णिया जूट उत्पादन में बिहार में अग्रणी जिला है, पूर्णिया जो है जूट के लिए प्रसिद्ध है। बाकी क्वार्टर जो है मुंगेर सही है, बॉक्साइट जो है आपका रोहतास सही है, और यहाँ पे फेल्सफार जो है आपका गया सही है। निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय जलमार्ग जो है बिहार से गुजरता है? राष्ट्रीय जलमार्ग, आंसर हो जाएगा राष्ट्रीय जलमार्ग वन, ऑप्शन नंबर ए। बिहार बंधु समाचार पत्र का जो प्रकाशन है किस वर्ष प्रारंभ किया गया था? तो ये प्रारंभ किया गया था अठारह सौ चौहत्तर, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। बिहार में धान रोपवे सम, समय जो है कौन सा गीत गाया गया जाता था उस टाइम? बिहार में धान रोपते समय कौन सा गीत जो है उस टाइम गाया जाता था बताइएगा। तो देखिए इसका जो सही आंसर हो जाएगा 26 का ऑप्शन नंबर बी, चौंचर गीत। क्या हो जाएगा? चौंचर गीत, याद रखेंगे। बिहार में न्यूनतम महिला साक्षरता दर वाला जिला जो है कौन सा है? आंसर हो जाएगा सहरसा, ऑप्शन नंबर बी। न्यूनतम जनसंख्या के अनुसार जिलों का जो सही क्रम है बताइए।
देखिए इसका उत्तर हो जाएगा शेखपुरा हो जाएगा, फिर शिवहर हो जाएगा, फिर आपका अरवल, फिर आपका यहाँ पे लखीसराय। तो ऑप्शन हमारा यहाँ पे डी सही हो जाएगा। जनजाति दिया गया है और आपका यहाँ पे जिला दिया गया है, तो हम इसको देख लेते हैं। अगर हम कोरा की बात कर लेते हैं तो कोरा हमारा कटिहार हो जाएगा, उरांव जनजाति आपका यहाँ पे चंपारण हो जाएगा, मुंडा आपका यहाँ पे हो जाएगा रोहतास, चेरो आपका हो जाएगा गया, ठीक है। चलिए आगे प्रश्न हमारा क्या है, आगे प्रश्न हमारा है किसे, करंट का प्रश्न है, बोला किसे वर्ष 2020 का प्रतिष्ठित बुकर पुरस्कार जो है प्रदान किए जाने का घोषणा किया गया है। आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा, डगलस स्टुअर्ट जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आप इसको अच्छे से याद रखेंगे, भूलेंगे नहीं, ठीक है। आगे प्रश्न हमारा क्या है, दुनिया का सबसे बड़ा ऊँट फेस्टिवल पुष्कर मेला 2022 जो है कहाँ पे शुरू हुआ है? पुष्कर मेला बताइए क्या होगा इसका सही आंसर। देखिए 31 की अगर हम बात कर लेते हैं तो यह हमारा हो जाएगा राजस्थान, ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। किस राज्य सरकार द्वारा अभ्युदय निःशुल्क कोचिंग योजना का जो है शुभारंभ किया गया है? आंसर हो जाएगा option number C Uttar Pradesh. क्या हो जाएगा? उत्तर प्रदेश। ऑपरेशन समुद्र सेतु द्वितीय किसके द्वारा जो है लॉन्च किया गया है? किसके द्वारा ये लॉन्च किया गया है? भारतीय नौसेना के द्वारा, भारतीय नौसेना के द्वारा। वर्ष 2030 में एशियाई खेलों का जो आयोजन है कहाँ पर किया जाएगा? तो 2030 का है दोस्तों, ये आपका दोहा में किया जाएगा। कहाँ पे? Doha, option number B. Tennis प्रतियोगिता फ्रेंच ओपन 2022 के पुरुष एकल वर्ग का जो खिताब है किसने जीता है? आंसर हो जाएगा Rafael Nadal, Rafael Nadal option number B. चर्चित पुस्तक sunrise over Ayodhya nation nationhood in our time को किसने लिखा है? तो ये लिखा है आपका सलमान खुर्शीद, सलमान खुर्शीद, ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा। भारत के सर्वोच्च खेल सम्मान मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया जाएगा? तो 2022 की बात कर लेते हैं तो Sharath Kamal Anjata table tennis, option number A correct हो जाएगा। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 में भारत किस स्थान पर रहा है? तो भारत की जो रैंकिंग है आठवें रैंक पर है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे देख लेते हैं, किस राज्य सरकार ने केसरे हिंद नामक तितली को जो है राज्य तितली घोषित किया है? तो आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा option number C Arunachal Pradesh. Arunachal Pradesh आप सभी लोग अच्छे से याद रखेंगे। राज्यसभा के नए महासचिव के रूप में जो है किसे नियुक्त किया गया है? राज्यसभा। आंसर हो जाएगा पीसी मोदी। क्या हो जाएगा? पीसी मोदी। संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन द्वारा भारत के किस गांव को सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव के रूप में चुना गया है?
आंसर हो जाएगा पोचमपल्ली तेलंगाना, पोचमपल्ली तेलंगाना। सांस्कृतिक और आर्थिक संबंधों को मजबूत करने के लिए किस देश ने भारत के साथ युवा पेशेवर योजना शुरू करने की घोषणा किया है? आंसर हो जाएगा option number C Britain. Britain इसका आंसर हो जाएगा। किस राज्य ने जनसेवक ऑनलाइन पोर्टल और जन स्पंदन नामक एकीकृत लोक शिकायत निवारण प्रणाली जो है लॉन्च किया है? आंसर हो जाएगा कर्नाटक। क्या हो जाएगा? कर्नाटक इसका उत्तर हो जाएगा। निम्न यानी मिस्र में आयोजित संयुक्त राष्ट्र की सत्ताईसवीं जलवायु परिवर्तन बैठक 2022 कोप 27 में भारत की तरफ से कौन अध्यक्षता जो है किया है? तो भारत की तरफ से जो है भूपेंद्र यादव ने किया है। ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर हो जाएगा। आगे है प्रश्न आपका, निम्न में से किस रेलवे स्टेशन पर भारतीय रेलवे ने पहला पॉड होटल लॉन्च किया है? देखिए पॉड होटल की बात कर लेते हैं तो मुंबई सेंट्रल स्टेशन हो जाएगा, बी इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के लिए लोगो, थीम और वेबसाइट का अनावरण जो है किसने किया है? तो ये किया है Narendra Modi, option number C answer हो जाएगा, याद रखेंगे। आगे प्रश्न है कि भारतीय खेल प्राधिकरण ने कितने एथलीटों और कोचों को पहली बार एस ए आई संस्थागत पुरस्कार से सम्मानित किया है? आंसर हो जाएगा 246। 19 नवंबर 2022 को गुरु नानक देव की कौन सी जयंती जो है मनाई गई है? आंसर हो जाएगा पाँच सौ तिरपनवा, पाँच सौ तिरपनवा। उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने किस वर्ष तक मथुरा यानी मथुरा वृंदावन को शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जन जो है पर्यटन स्थल बनाने की घोषणा किया है? 2041, ऑप्शन नंबर बी। राष्ट्रीय कानूनी सेवा दिवस 2022 नेशनल लीगल सर्विस डे 2022 कब मनाया गया है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई। ठीक है, तो दोस्तों आप सभी लोग का यहीं पर मैंने 150 क्वेश्चन समाप्त कर दिया है। वीडियो कैसा लगा है आप कमेंट करके बताएंगे, और आपने कितना प्रश्न सही किया है, कितना आपका निगेटिव हुआ है, सभी आप कमेंट करके बताएंगे। और इसका टारगेट बैच बहुत ही जल्दी स्टार्ट होगा और आप सभी लोग को उसमें जुड़ना है और पीटी तक आप यहाँ पे जुड़े रहेंगे। मिलते हैं एक नई वीडियो में, आज के लिए इतना ही। जय हिंद।